सहज पके सो मीठा होए, जो सहजता से चीज़ें पक जाए उस जैसी बात क्या है।
How you see fame?
Fame और लक्ष्मी अति चंचला, बहुत चंचल चीज़ें हैं ये। आज एक फेमस आदमी है, फिर वो चला जाता है, फिर दूसरा आता है, फिर तीसरा, ऐसे सैकड़ों आते जाते। परमानेंट कौन हुआ फिर? वो जो मिल गया उसी को मुकद्दर समझ लिया, वो जो खो गया मैं उसको भुलाता चला गया। और हर फिक्र को खुशी में उड़ाता है। खुश रहिए साहब, बिना किसी को नुकसान पहुंचाए, इसमें सब आ जाता है।
What makes someone a great actor on the set?
Character की नुआंसेस, ज़बान पे पकड़, चालाक होता है कैमरा बहुत, वो पकड़ लेगा आपको। ऑडियंस को कैसे मूर्ख बनाएंगे, वो दौर निकल गए।
तो बॉलीवुड तो सर पूरा वेस्टर्न ही हो गया,
आप जहाँ का दिल करे रखें, कोई कोई ख़राब थोड़ी।
बुराई नहीं है,
ये भी तो देखें आपको सूट कर रहा है कि नहीं। कोई चीज़ नहीं माफिक आ रही फिर वो ना करो।
मैंने heeramandi पूरी देखी है, how Sanjay Leela Bhansali is, मैं ये सब नहीं पूछूँ, how he is different from other directors.
मैं उनका मुरीद इसीलिए हूँ कि मुझे उन
So first of all thank you for being part of Impact Stories.
Thank you for inviting me.
आपको मेरा पहला सवाल बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि मुझे आपको देख के एक चीज़ बहुत अच्छी लगी। मैं चाहता हूँ कि आप सादगी को कैसे देखते हो,
सादगी को पीस ऑफ माइंड की तरह।
कैसा लगता है? मतलब मुझे आपको देख के ऐसा लगा आप बहुत सादगी में जीते हो।
नहीं, सादगी में तो as such the other day I was visiting a doctor and a very famous doctor, he said यार मैंने लाखों पेशेंट्स देखे हैं, ये फ्लोरल कपड़े पहन के कोई मैं कहा मैं फूल लगा के भी आता हूँ अभी, तो आप ये सोचिए मैंने खाली फ्लोरल कपड़े पहन। सादगी is a state of mind. मेरा मूड रिफ्लेक्ट करता है। Like if I want to wear सादे कपड़े, plain cotton something, I love cottons, so वो भी पहनता हूँ। मुझे जब चमचम पहनना है, is just the way I just yes, and सादगी में भी मुस्कुराहट बरकरार रहे।
Carry yourself. हाँ, एक मैंने आपकी लाइन भी सुनी थी, मुझे याद भी है, उसने बोला कि आपने बोला था कि मुस्कुराते रहना बहुत ज़रूरी है। कहीं पे मैंने, हाँ,
यार क्यों मुझे समझ नहीं आती, आ, है ना, बड़े शक्लें मोस मनूस से नहीं होंगे सारे, मतलब रौनकें ही खत्म है।
बहुत टफ बन के लोग जीने से बिल्कुल खत्म है, बिल्कुल। तो ऐसा क्यों सर आपको लगता है ऐसा क्यों है? मतलब मैंने काफ़ी लोगों को देखा है, बड़ा ऐसा लगता है उनको कोई सिखा रहा है कि टफ बनना जीवन में बहुत ज़रूरी है।
टफ बनने का मतलब ये तो नहीं आप मुस्कुराना बंद कर दो, आप मुस्कुराने के साथ भी टफ हो सकते हो।
बिल्कुल।
आपको बघार ज़रूर लगानी है अपनी पर्सनालिटी में कि I am tough so I remain like this. No, you can be sweet, bubbly, floral कपड़े, चमचम, and still you can be strong.
सो ट्रू सर मुझे पहले लगता है आपकी जर्नी के बारे में बात नहीं करेंगे तो लगता है बातें अधूरी रह जाएंगी। I want to मुझे इतना पता है कि आपने business भी किया है, आपने बहुत अर्ली एज पे शादी भी की है, सब कुछ जो जो जर्नी ऐसा नहीं नहीं तो यही तो बात है, जो जो बच गया है वो मैं जानना चाहता हूँ।
क्या बचा इसके?
बचा ऐसा है कि कहाँ से शुरुआत हुई, कहाँ से थॉट प्रोसेस, आप हमेशा से actor बनना चाहते हो मुझे पता है।
Yes, since I remember, um, since I was a child, from a very young age, I, I wanted to entertain. Um, I loved dancing. I loved music. I loved poetry. I loved mimicking, uh, mimicry, mimicking people. And, um, and uh, my folks used to enjoy this. People, my friends used to enjoy this. That gave me confidence. तो ठीक कर रहा है इसका मतलब। तो फिर वो सिलसिला चलता गया आगे।
तो फिर business में कैसे आए आप, business कैसे करने लगे आप?
जब आप किसी परिवार में आपकी पैदाइश होती है तो हम मेरे दौर में आज से पीछे चाहें जब आप तो उन्नीस सौ अस्सी ऐसे दौर में तो उस वक्त आप कहाँ पैदा हुए हैं, आपके माता पिता क्या करते हैं, उसका बड़ा एक दारोमदार होता था। And my parents always wanted us, me and my brother to join um, the business, my father elaborate businesses that he um, maintained and developed, and he was a thorough, successful businessman, and I'm very proud of it. वो सही भी थे, वो वो कहते थे तू कहाँ से स्ट्रगल करेगा, uh, इतना सा तू, कोई तेरे सिक्स पैक कुछ नहीं। उनने कहा कि भाई, और वो सही भी थे, business है।
बहुत मुश्किल, हाँ बिल्कुल।
uh, मैं, मेरा भाई Rajesh, and I love you Rajesh, <laughs> तो वो थॉरो बिजनेसमैन। मैं मिसफिट था हमेशा कि इसको business नहीं आता, क्योंकि मैं जब कुछ करता था मैं लुटा मारता था।
अच्छा।
I used to trust people, तो not that that typical knack for business uh, as far as Delhi Punjabis are concerned.
हाँ।
Uh, एक typical Punjabi family और वो नहीं आता था और इंटरेस्ट भी नहीं था, और पर वो करना तो है, तो फिर किया, फिर फिर क्या क्या करता और फिर
बट क्या करते हैं बिल्कुल सर। पहले लोग बोलते भी थे ना, जैसे इनिशियली लोग ना हीरो का मतलब हीरो ही समझते थे, क्या सिक्स पैक एब्स होंगे, बहुत गुड लुकिंग होना चाहिए, बोलते ना तो बॉलीवुड में जा रहा है, अच्छा तो बड़ा मुश्किल है काम करना। बट आपके माइंड में हमेशा था ये चीज़ें, आप सोचते नहीं यार ये सब चीज़ें तो होती रहेंगी, बट हाँ I will look that this is the thing I always wanted to do.
फिक्स्ड नोशंस के तरफ मैं कम रहा हूँ। मुझे हाइट का, वेट का, मेरी आवाज़ का, मेरे बातचीत करने के तरीकों का, चलना फिरना फलाना ढिमका, मुझे उससे कोई कंसर्न होता नहीं था। आ, मैं जैसा हूँ ऐसा ही हूँ और खुश हूँ।
बट लोग लोग क्या होता है लोग ना आपको ऐसे पोर्ट्रे करते हैं ना कि ओ भाई ये तो छोटे से हाइट में ये तो बॉडी नहीं है ये नहीं है। ऐसे तो आपको ऐसा नहीं होता फैमिली या फिर लोगों ने कहा नहीं हो ऐसा।
तो बाकियों ने लंबा होके ऐसा क्या उखाड़ लिया मुझे बताना ज़रा। With due respect to all tall people with भाई वो अपनी ज़िंदगी जिए, मेरी मेरी हुनर मेरे से कौन ले जाएगा, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
और आ, आ, कभी इस तरफ इस तरह का कोई कॉम्प्लेक्स हुआ ही नहीं। I don't know what's the reason.
वो कॉन्फिडेंस हमेशा था आपके अंदर।
मैं अपने आप में नार्सिसिस्ट तो नहीं था मैं, पर अपने आप में खुश रहता था। बिकॉज़ उसके एक एक ऑन अ सीरियस नोट मुझे हमेशा मेरे फ्रेंड्स से, फैमिली से, मेरे आसपास के अजनबी मोहब्बत बहुत मिली है।
आपके इसमें ना मुझे अब वो लाइन ये ढंग से याद है आपने बोला था हँसी बड़ी महँगी है इस दुनिया में।
हंसी महंगी हो रखी है, वो एक किसी फिल्म में भी था।
बट ऐसा क्यों लगता है आपको?
कोंकणा सेन शर्मा का डायलॉग था, विशाल भारद्वाज जी की फिल्म थी, सॉरी मैं नाम भूल रहा हूँ, बड़ी अच्छी वो फिल्म थी, उसमें कई बार कहती थी हंसी महंगी हो रखी है।
I think I think कुछ था कहीं तो था। हाँ हाँ। बट ऐसा ऐसा क्यों ऐसा क्यों लगता है आपको हँसी बड़ी महँगी हो रखी है?
आपको नहीं लगता
बहुत लोग मुस्कुराते रहे आसपास।
कम नहीं होगी? You also are from a corporate world and you have your, आपको नहीं लगता
मुझे लगता है लोगों के तो लोगों के माइंड में ना प्रेशर बहुत है आज की डेट में।
प्री ऑक्यूपाइड गैजेट्स, बहुत सारा कुछ फिक्स्ड है, इतने बजे जिम, इतने बजे खाना, इतने बजे नींद, तो हॉस्टल ही एक तरह से वो एक मैकेनिकल हो गया ना।
बट लोग तो आज के डेट में बहुत डिसिप्लिन
अब मुझे लंच में नहीं था आज मन तो नहीं खाया ना।
बट लोग तो डिसिप्लिन इतना हो गया डिसिप्लिन को गलत डायरेक्शन में ले गए। डिसिप्लिन का मतलब समझ गए?
डिसिप्लिन के बावजूद ब, ब, बड़ा दिल दुखता है जब एक हट्टे कट्टे लोग बिल्कुल डिजीज फ्री लोग हार्ट अटैक और फलाना और वो आजकल कुछ सुन के खौआ सा दिल में आ गया, डर सा लगता है।
बिल्कुल शायद शायद अभी अभी शायद मैं एक इंटरनेट पे शायद न्यूज़ भी बड़ी चल रही है।
कल परसों भी किसी का
हाँ twenty four years entrepreneur twenty four था आई थिंक उसकी एज थी ही पास्ड हुए तो उसने जाते जाते यही बोला लोगों से कि कभी भी अपनी हेल्थ को इतना निगलेक्ट मत करना कि जो तुम अपनी लाइफ और अपनी लाइफ को इतना निगलेक्ट मत करना कि अच्छे जी ना पाओ।
अच्छा, recently I met one of the most respected doctors and उनसे बातचीत हो रही थी, वो बहुत मशहूर है, बड़ा उनमें समझ भी है, उम्र दर उम्र भी देख है उनकी, उन्होंने वक्त देखा है दौर। तो इस बात हो रही थी कि आप एशियन हैं, आप हिंदुस्तानी, आप यहाँ के रहने वाले हैं इधर इसकी तरफ से, आप अपने पे वेस्टर्न चीज़ें कैसे थोप सकते हैं सेहत पे?
हम तो ऑन द रॉक्स पीते हैं। अरे भाई तुम्हारे शरीर को नहीं सूट करता ऑन द रॉक्स, वो ठंडे देशों में रहते हैं, यहाँ सर्दी में तो चलो, पर वो on the rocks swirl around. हम, हम, हम तो पटियाले वाले हैं, पटियाला डीक मारी देसी वाले। आप क्या कर रहे हैं? आप वो अपनी बॉडी कॉन्स्टिट्यूशन तो देख लें।
बिल्कुल बिल्कुल। बट बट ऐसा हाँ
आपको माफी का आता है आप करें, पर एप आंखें बंद करके एप ना करें ना उसको।
बिल्कुल। बट ये तो मतलब कहना मतलब मैं कहूँगा कि लोग ना अब जो पटियाले वाली जो बात कह रहे हैं मतलब लोगों को क्या हो गया डिसिप्लिन से ना ऐसे लाइफ जीते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने बहुत लोगों को देखा है अपनी हेल्थ को लेकर इतना इतना सराउंडेड है कि बाकी सब छोड़ के ना जैसे बॉडी बनानी है सुबह छः बजे जाना है ये सब बनाना है, तो डिसिप्लिन को भी ना गलत गलत नोशन की तरफ ले गए।
Uh, they, once I was shooting for a particular TV serial and um, um, मुझे ना मेरे ब्रदर का नंबर, फ़ोन नंबर नहीं याद आया, जो कि रोज़ ज़बान पे था। मैं एक मिनट, दो मिनट, चार मिनट, नंबर ही ना याद आए। I got little panicky and क्या हुआ। Then I just thought क्या हो गया है, maybe some routine. And that particular day I wanted to urinate, पर मैं यूरिनेट कर नहीं पा रहा था। समथिंग हैपेंड here और देयर. मैं uh, ब, ब, बड़ा परेशान सा हो गया, ये हो क्या रहा है मेरे साथ। खैर वो दिन तो निकल गया and some anxiety, so I couldn't you know think much about. Then I went to a doctor. He said आप सुबह आते हैं, हंसते खेलते आते हैं, you force your mind to कि आज आपको ये uh, बहुत रोना है इस सीन में, सो यू आप तो हैप्पी गो लकी, आपने माइंड को फोर्स करके बाहर लाए। मैं फिर ईमानदारी से एक्टिंग करने की कोशिश भी करता हूँ, so I force my mind to come to that state कि रोना है और फूट फूट के रोना। तो आप अपने आप से ज़बरदस्ती भी कर रहे हैं। तो जो म, ये जवाब इसलिए दे रहा था मैं आपको कि जो मज़ा माइंड भी तो एक आपका ऑर्गन एक, उसको जब आप ज़बरदस्ती कितने दिन करा लोगे उससे, कहीं तो फिर रिवोल्ट करेगा ना वो।
आप
सो सहज पके सो मीठा होए, जो सहजता से चीज़ें पक जाए आ, आ, उस जैसी बात क्या है। आप ज़बरदस्ती,
अपने आप को फोर्स करेंगे तो। सर वेस्टर्न आपने वेस्टर्न वाले अप्रोच की बात की बट एक बात बताओ बॉलीवुड तो सर पूरा वेस्टर्न ही हो गया। आजकल लोग आजकल आप स्क्रिप्ट भी देख लो लोग अंग्रेजी में स्क्रिप्ट लेके देखते हैं बोलते हैं बॉलीवुड है।
वो भी ख़राब लिखी होती है।
<laughs> वही खराब लिखी है। तो फिर तो आपको लगता है ऐसा कि हाँ आपको लगता है ना कि अब बॉलीवुड हिंदी सिनेमा पे भी वेस्टर्न का इन्फ्लुएंस है?
मैं कोई भाषा का दिग्गज मुझे आ, आप रखें इन्फ्लुएंस, आप जहाँ का दिल करे रखें, कोई कोई ख़राब थोड़ी।
आप ये भी तो देखें आपको सूट कर रहा है कि नहीं। म, मर थोड़ी जाना है उसके लिए। कोई चीज़ नहीं माफ़ी आ रही फिर वो ना करो। अब दी अदर डे व्हाट्सएप पे बहुत वक्त पहले I was the last person to start using WhatsApp. I somehow I you know run away from gadgets. किसी ने लिखा के, तो मैंने बोला व्हाट, इनका व्हाट डज दिस मीन्स, उसने बोला ओके, तो मैंने लिखा T, he said what is this, मैं कहा ठीक है। सो तेरा के के मेरा टी टी नहीं है क्या, what is your problem in life, you you wrote K, I wrote T, so big deal about it, and he was taken aback. इतने सारे इमोजीज थे। आ,
So how how you see fame by the way, how you see fame?
वो जो मिल गया उसी को मुकद्दर समझ लिया, वो जो खो गया मैं उसको भुलाता चला गया, और हर फिक्र को खुशी में उड़ाता है।
But I have seen people जब फेम आने लगता है तो फिर उनके सर पे भी चढ़ता है बहुत।
कईयों को तो बिना फेम के भी चढ़ता है। <laughs>
बट ऐसा ऐसा आपने देखा है लोगों को, मतलब उनके बाद इतना, मतलब वो अभी वो बच, निकले,
फेम और लक्ष्मी अति चंचला, बहुत चंचल चीज़ें हैं ये। तो आपके पाँव के नीचे हाथ रख देंगे फिर आपको ज़मीन की आदत नहीं रहेगी। तो तभी पुराने वक्त में भी और आयुर्वेदा में भी और हम बड़े बड़े लोगों से बात, ज़मीन पे बैठ के खाना खाना, नंगे पाँव घर में चलना, तो वो चीज़ें आपको जोड़, साइंटिफिक रीजंस भी आपको जोड़े भी तो रखती थी पंच तत्वों से।
वैसे कहते भी तो लक्ष्मी आने से पहले अपने जाने का रास्ता ढूंढ के आती है।
होगा कुछ, पर मुझे ये नहीं समझ में आती, आज एक फेमस आदमी है, फिर वो I am talking about actors and फिर वो फिर वो कोई भी फील्ड में आप लें, फिर वो चला जाता है, फिर दूसरा आता है, फिर तीसरा, ऐसे सैकड़ों आते जाते, परमानेंट कौन हुआ फिर?
So true.
आप आप परमानेंट मान के चले जाते हैं। मैं चिर यौवना, मैं मेरा यौवन, मेरी जवानी हमेशा रहेगी। अरे भाई जितनी रह रही है उसको संभाल लो, एंजॉय इट। वो देर सवेर तो सभी ने you know you have to, तो why take things so seriously?
So to your head, why take things to your head, right?
Yeah, when you know it is not uh, going to remain forever.
I तो I तो feel like that keep your head low and keep moving.
खुश रहिए साहब, बिना किसी को नुकसान पहुंचाए, इसमें सब आ जाता है।
क्या बात।
क्या तकलीफ दे दे के अप, आप अपनी हाय तौबा से ही नहीं निकल पाते हम। So there is no preaching, it is this is this is something this something I try to follow.
No, no, not preaching, बिल्कुल सो ट्रू. हाँ,
मैं भी गुस्सा करता हूँ, लड़ाई होती है, मेरा थोड़ा चुभने वाला सेंस ऑफ ह्यूमर है, कलेश भी पड़ते हैं।
जे चुभने वाला मतलब जैसे कि क्या ऐसा क्या ह्यूमर करते हैं आप चुभता है लोगों को?
आए आ कुछ नहीं, मेरा चुप, मेरा वाइल्ड है थोड़ा।
मुझे बिल्कुल नहीं लग रहा ऐसा आप चुभता होगी आपकी बातें किसी
ये अभी एक दिन में थोड़ी मैं गले पड़ जाऊंगा।
अच्छा, आप शुरू हो जाएंगे इसके बाद।
मेरा चुभने वाला है और not many people take it sportingly.
But अब फिर दो तरीके से होता है ना, अगर आप किसी से ह्यूमर या फिर आपका बात चुभती है लोगों को तो आप में भी उतनी सहने की शक्ति होनी चाहिए, ऐसा है? मतलब मजाक करें, मैं मानता हूँ मजाक करें, राइट भी उसी को है जो खुद अपने दिल पे लोगों की बात नहीं लेता।
वो है तो तो हाँ हाँ नो नहीं, आई आई मैं मैं कभी भी ऑफेंडेड फील नहीं करता until and unless the limit is crossed.
हाँ, you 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 make sure that
तभी भी पेशेंस रहती है। हम अब तंग ही कर रहे हो मुझे तो फिर फिर you had it.
what is one thing, one thing क्या मतलब what is the thing which cinema teaches you, no other field teaches you?
Punctuality,
Okay,
patience, discipline, understanding uh, different people with different emotional backgrounds, and many more things, culture, literature. It's, it's a rich world. Aesthetics, creativity.
correct.
क्या नहीं सिखाता है ये मीडियम? आप अब सॉरी, आप पोर्ट्रेयल कर रहे हैं किसी का, किसी के विजन को साकार कर रहे हैं।
और उस विजन तक पहुंचने के लिए क्या करते हैं आप?
मेरे लिए जो ब्रीफिंग दे रहा है ना, सबसे पहले अटमोस्ट इम्पोर्टेंस उसकी है। I'm a director's actor, which I've uh, uh, mentioned in most of my interviews. I surrender.
But lot of people say doctor, right, but lot of people do कि मैं डॉक्टरेट करता हूँ, नहीं नहीं अपनी स्क्रिप्ट को अपने हिसाब से मोल्ड करता हूँ।
Now you mold me. कर लें वो, उनको अगर तसल्ली मिलती है। uh, मैं सजेस्ट ज़रूर करता हूँ कि साहब यहाँ ये लफ्ज़ रख लें।
But I think director knows. हाँ,
उनका डायरेक्टर का मतलब क्या होता है,
वो फाइनल इमेज देख रहा होता आपने।
वो वो उनका should be the last word until and unless आप बहुत कुछ फील करें कि इनजस्टिस हो रहा है, ये ठीक नहीं है। I give my suggestions in a very humble way कि लफ्ज़ ऐसा आप सर रख लें या मैम ऐसा लफ्ज़ रख लें, ऐसा कुछ कर लें, कॉस्ट्यूम कुछ ऐसे कर लें। तो जब कैरेक्टर, तभी मैंने कहा जब कैरेक्टर की ब्रीफिंग होती है वहाँ नींव पड़ती है और लफ्ज़ों के बड़े मायने हैं जो कि धीरे धीरे लफ्ज़ और भाषा लुप्त हो रही है। बहुत सारे लफ्ज़ों के मतलब नहीं पता है।
वही तो मेरा वेस्टर्न वाला भला, लोग वेस्टर्न लैंग्वेज पे तो इतना एम्फेसिस करते हैं, बट मैंने देखा अपनी लफ्ज़ों को ही नहीं समझ पाते।
हाँ, बिकॉज आई पर्सनली फील हमें दूसरी भाषा ना आने का कॉम्प्लेक्स है,
सो ट्रू, बिल्कुल सही बोला आपने,
है ना। हम वो मानसिकता से आज भी गुलामियों से निकले नहीं है।
बिल्कुल।
हमें, मैंने तो नहीं देखा जिसको फ्रेंच का कॉम्प्लेक्स हो या जापानीज़ का हो या ताइवान की भाषा का कोई ब, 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 तो जब हम अपनी आए ना आए दूसरी भाषा ज़रूर आनी चाहिए। अरे अपनी तो
बल्कि मैं कल परसों सर एक एक, एक डायरेक्टर को मैंने इंटरव्यू किया था podcast पे लेके आया था। तो उन्होंने मुझसे बात बोली कि अपने देश में इतना बड़ा इतनी बड़ी चीज़ें हैं कि हमें बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। इतनी इतनी कहानियाँ हैं किस्से हैं कि बहुत बड़ी बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। बट फिर भी लोग वेस्टर्न अप्रोच को बड़ी डालना चाहते हैं सिनेमा में।
सर आप करें, आपको क्यों ना आप इम्प्रेस हो। और सदियों से लोग बाहर की सं, दूसरी संस्कृति से इम्प्रेस और फैसिनेटेड और होते आए। There is nothing wrong in it, but not at the cost of
but not not हाँ बिल्कुल वही जो आप appreciating own Right
you know don't don't look like a fool. आपके पास इतनी धरोहर है, भारत बहुत रिच कल्चर वाला देश है and I am proud of it. मैं तो पूरा भारत नहीं अभी ठीक से ब, ब, समझ पाया हूँ कि मेरे देश में ये भी है, मेरे देश में ये भी। बाहर तो अपना तो समझ लो, जहाँ पैदा हुआ हूँ, जहाँ की का कल्चर है, जहाँ की मिट्टी में मैं आगे और अपना तो समझ लो।
बिल्कुल। I am sure lot of people मतलब मैं देखा भी आपसे पहले भी सवाल पूछा होगा लॉट ऑफ पीपल आस्क कि how Sanjay Leela Bhansali is मैं ये सब नहीं पूछा how he is different from other directors
वो जुनूनी आदमी है। He is passionate about his work, and passionate I think is a small word when we describe him. मेरा मेरी जिद थी मुझे उनके साथ काम करना and a dream come true. Thank you sir for giving me this opportunity. और मैं जब तक हूँ ज़िंदा आप मुझे सारी पिक्चरों में लेते रहना।
क्योंकि मैंने उनका जब सेट देखा था उनसे उसी चीज़ से उनका विजन नज़र आता है। तो आप मानते हैं उनका मतलब वो बाकी डायरेक्टर से हटके तो हैं और हटके क्या बनाता है उन्हें?
सर हटके तो एक लफ्ज़ आपने हटके हो गया, उनका अपना विजन है, उनकी अपनी एक सोच है और हर डायरेक्टर की अपनी एक विजन और एक सोच होता है।
Right but he always bring something new to the table.
How if if I हाँ if I talk about myself, मुझे मैं उनका मुरीद इसीलिए हूँ कि मुझे उनकी कला बहुत पसंद है।
वो परोसने का नज़रिया तो अलग है ना हाँ। राइट तो मैं मैं ना फिर घूम के वहीं आता हूँ। क्या होता है मैं किस बात से नाराज़ जब मैं आजकल बहुत बॉम्बे में या फिर कहीं भी podcast या इंटरव्यूज़ करता हूँ तो मुझे ना काफ़ी ऐसे नए यंग एक्टर्स मिलते हैं very establish but again they so influence by the west so influence by the language और समथिंग तो ऐसी कला को कैसे समझेंगे जो सर बिल्कुल परोस के लेके आते हैं चीज़ों को? क्योंकि उसमें तो भाषा का बहुत बड़ा रोल है।
हाँ पर आ, आ, आपका अगर मन है आप कहीं और दूसरी संस्कृति पे पीएचडी करना चाहते हैं तो आप करें, फिर उसमें कोई रोक नहीं है।
आप भी तो मिले होंगे ऐसे लोगों से आप भी तो मिले होंगे जो बहुत ही वेस्टर्न अप्रोच में आते हैं बट हाँ उन्हें फिक्स करना पड़ता है इन कैरेक्टर
हाँ मैंने कहा ना, उसने के लिखा तो मैंने टी लिख दिया,
बिल्कुल वो भी सही तरीका था।
मैं क्या करता। और वो धीरे धीरे लफ्ज़ आ गए। Can you can you give me two grands, can you give me nine grands. लफ्ज़ तो बदल वक्त के साथ भाषा लुप्त हो रही है एक बात, नई भाषा अपने पैर जमा रही है दूसरी बात, वो आपके ऊपर है। मैंने एक जगह कहा, डायलॉग में फ्लो में बोल गया, मैं कहा मुस्तैदी से खड़े रहना, वो कट हो गया, <laughs> मुस्तैदी मुस्तैदी मुस्तैदी, मैं कहा बी अलर्ट। अब उर्दू बचपने से दादाजी की वजह से, my grandmother was a principal retired, my grandfather used to read Urdu का पंजाब केसरी, वो उर्दू का तलफ़्फ़ुज़ और ज ज़ कान में बचपने से था। तो गज़ल बहुत समझ नहीं है, मुझे पढ़नी नहीं है, गज़ल को कभी गज़ल नहीं बोला, नुक्ता कहाँ, और जो चीज़ नहीं आती थी पंजाबी होते हुए भी मैं उसको समझने की कोशिश करता था। heeramandi में भी जो 1940 या 1930 का लाहौर दिखाया और वो दौर जो थी पंजाबियत वाली उर्दू थी, अरबिक उर्दू नहीं थी। आप उस ज़माने के लोग, पंजाबियत वाली उर्दू थी।
बिल्कुल। मैं, मैंने heeramandi पूरी देखी है तो मैं बताता हूँ, मैंने क्या होता है आजकल लोग कहते हैं कि लीड एक्टर लेते हैं, लीड एक्टर लेते हैं, बट मैंने आपका कैरेक्टर तो स्ट्रांगली देखा है, इसलिए आपको ढूंढ निकाला था। मुझे लगता है कि आप कोई भी कैरेक्टर प्ले करें, आपको सेंटर में, सेंटर में आने की कोशिश नहीं करती, आप सेंटर में जहाँ से भी काम करें वहाँ से सेंटर में दिखाई दें हमेशा। मानते हैं आप इस बात को? मुझे लगता है आपकी क्राफ्ट आपको सेंटर बनाती है। जैसे मुझे आपका रोल बहुत ही पसंद आया था। ये तारीफ इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि आप मेरे सामने बैठे हैं, क्योंकि मैंने वहाँ से आपको जब देखा तो मैंने बोला मैं इनसे बात ज़रूर करना चाहता हूँ। आजकल लोग ना, आजकल जो भी हीरो बनने जाने की कोशिश करता है ना, कहीं किसी शहर जाता है, वो कला से पहले ना सोचता है कि मैं हीरो बनने जाता हूँ, सेंटर पे ही रहूँ हमेशा।
मुझे कई बार आ, सर ने कहा आप कैमरे के सामने आप दिखेंगे नहीं, आप क्या कर रहे हैं, या जो डायरेक्शन टीम को आप दिखते, आप मुंह उधर कर, मतलब मुझे ऑनेस्टली ये ये एक तरह से मुझे सीखना भी चाहिए, ये मेरी एक खामी भी है।
कमी भी है, बिल्कुल।
Once they say action, being theatre में इब्राहिम अल काजी साहब से सीखा बहुत कुछ, Kirori Mal College से सीखा बहुत कुछ, uh, बहुत कुछ थिएटर में। तो मैं technically trained camera trained actor नहीं रहा, मैंने वो ट्रेनिंग कभी नहीं ली। तो जब वो एक्शन बोलते हैं then I am lost in my own, फिर आप संभालिए या मुझे बताएं ऐसे ही रखना मुँह, तो ऐसे ही रख के फिर फिर ऐसे करता हूँ। I think my unawareness works for me, my not uh, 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 knowing, fully knowing the media, uh, the medium, it works for me. मैंने बहुत सारे एक्टर्स, काफ़ी एक्टर्स जब मेरे साथ, तू लाइट तो ले ले, मैंने कहा कैसे लूँ, तो फिर मुझे पहले वो डायलॉग गलत बोल जाते थे, लाइट नहीं छोड़ते थे, मैं लाइट तो ध्यान ही नहीं होती थी मुझे।
<laughs>
तो कई बार मुझे काफ़ी बार टोका जाता है कि आप डार्क में हैं, आप यहाँ हैं। फिर मैं काम करने के बाद ये भी भूल गया कि मैंने क्या क्या किया है।
फिर डबिंग से कभी किसी की बात होती थी, यार आपने सर ये किया है या इंद्रेश तूने किया, सब ऐसे। तो लास्ट दिन तक तो मुझे ये भी नहीं, फिर मेरे को एलुसिनेशन होने लगी, मैं हूँ भी हूँ कि नहीं हीरा। फिर धीरे धीरे समझ में आई, इंटरव्यूज़ का एक दौर चला। Thank you God,
बट ये अप्रिशिएशन तो आपको लोगों ने दिया होगा मतलब मुझे मैं मैं
I am really thankful. मैंने मैंने संजय साहब की इंस्ट्रक्शंस को फॉलो किया। I am really thankful to the whole team and Sanjay Leela Bhansali that they were kind enough to accept the little suggestions that I could incorporate or I could, uh, you know, uh, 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 जो दिल में आता था कि सर ऐसे रख लें, आप करिए, आप करिए जो करना चाहते हैं, ऐसे बोल, बड़ा कॉन्फिडेंस आता, आप आप करिए, आपके दिमाग में क्या है।
hmm. वो फ्रीडम देते हैं वो। वो फ्रीडम देते हैं आपको वो काम।
बातचीत प्रॉपर एक बातचीत नज़रिया फोकस होता था। तो खैर it was a wonderful experience. हाँ, बड़ा शानदार लर्निंग एक्सपीरियंस भी रहा and wonderful co actors around और ग्रैंड सेटअप।
क्या वो कंफर्ट मिलता है काम करते हुए जो को एक्टर्स थे आपको इतना कंफर्ट दिया आपको जितना पूरा उस पर काम कर?
मुझे कभी कोई ऐसी तकलीफ आई नहीं। बिना कंफर्ट के मैं कैसे नैया पार लगाता या कैसे मेरा चलता। सर को मैं कहता था कि सर यहाँ मुझे समझ नहीं आया या कोई कि एक्सप्लेन मी और you tell me what you want.
What makes a great actor on the set what makes you a great actor मतलब एनी वन चलो एनी वन कहते हैं what makes someone a great actor on the set
मी character की नुआंसेस, ज़बान पे पकड़, और आप एक कमोडिटी हैं, आप एक सक्सेसफुल एक्टर हैं 500 करोड़ के, 10,000 करोड़ के, अगर वो भूल जाए तो शायद until and unless it's required, तो बड़ा बड़ा आपके बल अनअवेयरनेस चालाक होता है कैमरा बहुत, correct me if I am wrong,
so true
वो पकड़ लेगा आपको। आप किस किसकी नज़रों से फेक फेक नहीं, फेक पकड़ा, आप कैसे ऑडियंस को कैसे मूर्ख बनाएंगे, वो दौर निकल गए।
cinema fake नहीं कह सकते आप मतलब फेक नहीं कर सकते। बट फिर भी उन बच्चों से आप क्या कहना चाहते हो जो अलग अलग छोटे छोटे शहरों से आते हैं वो वो कहते हैं बस हमें हीरो बनना है हमें हीरो बनना है। They never they never appreciate the art कि आप किसी भी रोल करके इतने अच्छे से आप निभाइए कि आप हमेशा हीरो से ऊपर ही दिखाई देंगे।
जीना जीना मरना यही ये तो ना करें कि यही मरे, यही जीना है, यही करना है, तो ज़िंदगी गुजर जाती है। And it saddens you when मतलब when I see people not achieving what in any field. आप एक second source of income, something to fall back upon ज़रूर रखें। पैशन तो फिर चलते रहेंगे, क्यों ना हो।
आप मानते हैं बात को।
आप पेंटर बनना चाहते हैं, आपके मुकद्दर में है नहीं और आप शायद पेंटर अच्छे हैं भी नहीं और इसी में ज़िंदगी गाल देंगे, तो फिर
और वो वो आपकी लाइफ में कौन प्ले करता है?
ये कोई समझदारी है?
नहीं समझ बिल्कुल समझदारी नहीं मानता मैं। बट आपकी लाइफ में ऐसा कोई रोल प्ले करता है आपका सेकंड ऑप्शन आपके पास रहे हमेशा?
क्यों ना रहे? Like my, I was from a business class background, my wife is an entrepreneur and
आप वाइफ की तारीफ भी बहुत करते हैं मैंने देखा है वीडियो बिल्कुल।
क्यों ना करूं सर, मेरे घर की लक्ष्मी है।
बिल्कुल। मैंने देखा आपके बहुत podcast है बिल्कुल।
I am proud of my life.
हाँ। And how she how she shape you as a human being as a
मेरे साथ रहना आसान काम नहीं है।
अच्छा।
एंड uh, मेरे दोनों बेटे Dhruv and Kabir, God bless, तो हम तीन तीन बच्चों को वो पालती है। She is the backbone of the family and once again I I feel fortunate that she was always there कि जी अपनी ज़िंदगी जी ऐश करो।
बट ऐसा समय भी तो होगा कि बहुत बहुत समय आपने आर्ट को दिया हो बट उस समय देयर फाइनेंशियल
बैलेंस रहा, बैलेंस रहा।
इसीलिए आप कहते हैं हमेशा।
हाँ, मतलब एक सेकेंड मुश्किलात भी आए, मुश्किल वक्त भी देखे। Maybe my parents back here, my folks in Delhi wanted to teach me a lesson कि अपनी ज़िद से कुछ कर रहा है तो इसको टाइट रखो पूरा, let him face the feel the heat, which my God has been uh, uh, there, kind to me. The whole universe has been kind to me. My wife has been of great, I mean, she's been great support.
कभी उन्होंने ये नहीं कहा कि आप गलत डायरेक्शन में हो।
फिर वो आती ही ना ना मेरे साथ दिल्ली छोड़ के। वो she started, she was a businesswoman before we got married. She used to export leather to Europe and Russia. Successful uh, businesswoman थी। फिर यहाँ जब आए तो then she continued with her different thing. Now she's um, making uh, organic cosmetics and the, the various things that she takes care of. और जब मैं काम नहीं कर रहा होता तो फिर मैं भी साथ में जुड़ता हूँ। I have other interest as well. Businessman का बच्चा हूँ तो अपने इंटरेस्ट के काम कर लेता हूँ। मसाले बेचता हूँ, नट्स बेचता हूँ, ऑयल बनाता हूँ। गंजों की बहुत दुआएं मिलती हैं मुझे, उनके लिए बालों का तेल बनाता हूँ।
<laughs> बहुत लोग सर मैंने देखा भी है बहुत लोग क्या करते हैं acting को ना अपनी पूरी पर्सनैलिटी बना लेते हैं। वो भूल जाते हैं उससे अलावा भी आपकी बहुत बड़ी ज़िंदगी है। जैसे आप बोल रहे हैं कि उसके अलावा भी आपको एक्सप्लोर करते रहना चाहिए।
भाई मैं चप्पल पहन के, शॉर्ट्स और मेरी वेस्ट पहन के निकल जाता हूँ मैं सब्जियाँ लेने या ग्रोसरी ख़रीदने, तो लोग हंसते हैं ये पागल है, सब्जियों से बातें करता है, फ्रूट से बातें करता है। मैं उनको नहला धुला के उनसे बातें बुतें करके फिर खाता हूँ।
<laughs> सच में? सच में ऐसा करते हैं आप?
Very fond of cooking and all of us, me, My my wife, my kids, हम अपना कुछ कुछ लगे होते हैं सारे।
You like you like cooking okay
There's a lot to do. और <clears throat> थोड़ा तो ब्रेक भी चाहिए ना कैरेक्टर करने के बाद, आप फिर ताज़ा हों, एनर्जाइज हों, और माहौल से जब आप कट जाएंगे, फिर कहूँगा ज़मीन से पैर उठ गए, एसी से बाहर ही नहीं निकले गाड़ी से, सारा कुछ घर डिलीवर हो रहा है, तो सब्ज़ी खरीदते कैसे कैसे पता चलेगा?
तो यूं यूं मतलब यूं मुझे से कि एक आर्ट भी हाँ ग्राउंड पे सीखी जाए।
आप जुड़े रहे ना, वही तो हो आप, आप कोई रज, राजा थोड़ी हो।
बट लोग तो बिल्कुल, बट बट लोग तो आजकल किताबें पढ़ के बोलते हैं हमें acting आ गई।
है तो कर लें,
ऐसे बहुत लाख लोगों से मिला हूँ मैं जो कहते हैं कि यार ये किताब पढ़नी चाहिए, किताब, बट मुझे लगता है एक्ट पढ़ाई अपनी जगह, बट ऑब्वियसली वो ग्राउंड पे भी, सिनेमा ग्राउंड पे दिखाई देता है।
पढ़े, पढ़ाई अपनी जगह,
किताबों में तो वो केवल समझ, मेरे को तो समझ बढ़ती होगी, बट सिनेमा तो ग्राउंड पे दिखाई देगा।
आपका ब, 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 आपको एक इजाफा होता है आपकी नॉलेज में, लैंग्वेज में। उस ज़माने में ये लैंग्वेज, वो एक डायलेक्ट मिलता है आपको। पढ़ना भी ज़रूरी, पर आप कहीं खाली पढ़ के ही तो फिर
एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है सर आपके लिए।
प्लीज।
मैंने मैंने सुना कि आप बहुत अर्ली एज पे आपने शादी कर ली थी, तो मुझे लगता है कि आज तो आजकल तो लोग रिलेशनशिप में रह के भी एक दूसरे के साथ नहीं रह पा रहे। अब वो कैसे, वो जद्दोजहद के बाद भी दो अलग अलग जगहों से लोग आते हैं, फिर भी एक साथ अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, वो कैसे आता है उतना ब्यूटी, इतनी ब्यूटी कैसे आती है लाइफ में?
मैं इसको किस्मत पे छोड़ता हूँ। Our fathers were friends and um, we met and it was a yes. We met over a dinner, common friend, family friends जैसे मिले, बातचीत हुई। She interviewed me.
क्या?
And what is your role in your business? मैंने कहा ये भी पूछते हैं क्या? So I was like, uh, it's a joint family and like you have your brother and other people in your family, so it's a joint. So पापा का business है, वो हम संभालते हैं, पापा गिव्स अस मनी, ऐसे ही बोलते हैं ना।
हाँ।
फिर uh, मेरी ज़िद थी कि बिफोर I get married मुझे ये आप वाले business नहीं कर रहे हैं, मुझे तो मेरा इंडिपेंडेंट business चाहिए जो मेरे टेस्ट का हो, so that if I am married I don't have to ask for money, which eventually it fizzled off because after I got married उन्होंने कहा शादी तो अब हो ही गई है, अब कहाँ बॉम्बे भागेगा ये, भाग तो फिर भी गया, भाग क्या गया फिर भी गया। तो तब उन्होंने कहा कि अब वो आज तो नहीं है यहाँ, I love you बाबा। <laughs> उन्होंने कहा कि यही है business तीन चार, अभी नया क्या करना है, इन्हीं को पहले संभालो।
Was a misfit.
आपने अपने आपके डैड ने देखा आपको सक्सेस acting करते हुए नहीं देखा?
नहीं नहीं।
बहुत वो पंचर रहता है अंदर क्या जो आज होते हैं यहाँ पे देखते हैं चीज़ें। बड़ा मतलब ऐसा है वो कि मुझे लाइफ में ना कि आपको अचीव करते हैं बट फिर भी ये जो
थिएटर करता देखे थे, अवार्ड्स अखबारों में नाम आता था वो देखा था।
तो what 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 he used to say
actor बनने के बस वो कहते थे ये फाइनेंशियली ये ल्यूक्रेटिव
business
ये बड़ा अनश्योर फील्ड है, क्या कब कैसे क्यों पाँच साल ऐसे like you will struggle, you will struggle. He passed away on October fifteenth और बारह बटा चौबीस करोल बाग एक सीरियल दिल्ली में हुआ था, छतरपुर में शूट होता था, उसमें भी तीन चार दिन का कैमियो था। I was asked to, the producers were friends, कर ले तो कुछ दिन के लिए। वो पंद्रह अक्टूबर पापा पास्ट हुए एंड ये शायद उसके तीन चार महीने बाद ये ऐसे शुरू हुआ, ये सिलसिला चल पड़ा। फिर, फिर वो शूटिंग चालू, फिर पापा की डेथ के within few months this happened and there was no looking back. वो चार दिन का cameo went on for two years और मोर, अवार्ड्स, नॉमिनेशंस।
मानते हो वो ब्लेसिंग देके गए आपको,
कहीं से तो देखते होंगे ब्लेसिंग्स। तो वो, वो मेरी acting को बहुत अखबारों में जब नाम आता था बहुत खुश होते थे, दिखाते थे मेरे बेटे का। उस ज़माने में आपका कंपैरिजन मनोहर सिंह साहब के साथ और मनोज वाजपेयी जैसे एक्टर्स के साथ, मैं टिड्डा सा ट्वेल्थ फर्स्ट ईयर में, वो प्रेस कटिंग्स आज भी हैं मेरे पास। एक इम्पर्सनेशन का दौर आया था तो वी वर ऑल इम्पर्सनेटिंग, बहुत सीनियर लोग हैं। तब मुझे तो बाद में पता चला ये मनोज वाजपेयी, ये मनोहर सिंह जी, ऐसे, and they used to rate me the best amongst them. दौर अलग था। Still have the the press cuttings and laminate करा के रखी हुई है।
but still you feel someday that okay my father must have been here, तो वो देखते अभी मेरे को ऐसे एक्ट करते देखते, वो वो पंचर देखो रहता है, देखो आपको सक्सेस ना लगती है।
वो मुझे फाइनेंशियली और इंडिपेंडेंट करते, like the my wife, the way she said I take care of the businesses and things, you just carry on with your passion.
How some how we two people become a best couple,
इसकी कोई डेफिनेशन नहीं है साहब।
फिर भी लोग कैसे, मतलब मैं तो हमेशा सवाल इसलिए पूछता हूँ, बैचलर आदमी हूँ इसलिए।
तरके ताल्लुकात कहते हैं रिलेशन को तोड़ना, तरके माने तोड़ना, ताल्लुकात रिलेशन। तो कि तर्क ताल्लुकात को एक लम्हा चाहिए ब्रेक करने के लिए ना, just leave, we are no more together. तर्क ताल्लुकात को एक लम्हा चाहिए, लेकिन तमाम उम्र मुझे सोचना पड़ा।
ब्यूटीफुल, क्या बात।
किसी को समझने के लिए उम्र निकल जाती है और कहीं बिना समझे ही उम्र फ्लोस। तो destiny
What, what do you want to say to, uh, those people who these days go for the fast relationship, these things? है ना, बहुत तेज चल रहा है इसका ज़माना,
कर ले, उन्हें सूट करता है तो
वो सेटलमेंट वाला तो माइंडसेट है ही नहीं अब।
सबको अपने तरीके से जीने का हक है।
वो पेशेंस कैसे आता है
पेशेंस आता है पीस ऑफ माइंड से।
जो कि है नहीं लोगों में अब।
बहुत कुछ चाहिए और बहुत जल्दी चाहिए। वो जो फटाफट बना हुआ खाना होता है ना, why not nurture food, talk to your food, grow your food. I mean I am just hypothetically, उसके मज़े अलग हैं। आराम से रोटी बनी हो जो कोयले पे, उसका मज़ा अलग है।
मेरे को, मेरे को शायद एक बार ना एक, एक किसी ने बोला था कि जब उन्होंने अपने बे-, बेबी को पहली बार अपने हाथ में लिया तो उन्होंने बोला कि उस दिन मुझे अपने पापा को देख के लगा कि यार क्या पापा भी मुझसे इतना प्यार करते होंगे। Is this, is this the
तो उस जूते में पैर रखा ना, फील तब तक तो नहीं आएगी ना जब तक वो you wear that shoe.
आपको ऐसा, ऐसा, ऐसा लगता है सच में? मैं तो पता नहीं, आपको लगा ऐसा सच में ये बात सच है कि आपको लगता है what exactly what is how you become a father and you feel like okay this is suppose to be the best feeling in the world?
Yes yes. दूसरा, आप ही के जीन्स तो अट्रैक्ट कर रहे हैं आपको, आपका जीन्स है ना, तो खून जोर मारता है, कहीं और वो फीलिंग क्यों नहीं आती? वो जो अपने बच्चे को हग करके वो जो एक ठंडक मिलती है यहाँ, वो बाकी जगह कम क्यों, ऐसा क्यों नहीं वैसा फील हो? वो जो तकलीफ़ अपने बच्चे के लिए होती है, खुशी होती है, वो इट्स जेनेटिक साइंटिफिक भी तो है ये। बच्चा होते ही अम्बिलिकल कॉर्ड बिना काटे माँ के पास रख दिया जाता है उसको, वो कई बार रोते रोते चुप भी हो जाता है। माँ और बच्चे, भगवान सब जगह तो हो नहीं सकते अपने खुद से कि मैं प्रेजेंट, तो माँ बनाई ना, फिर पिता बनाया। That's how it works.
How you, how you see happiness?
Again, I'll use this word. It's a state of mind.
सबकी एक अपनी सोच है।
आजकल मैं बॉम्बे में जब भी जाता हूँ ना, बहुत दोस्तों से मिलता रहता हूँ, तो हमेशा ना बोलते कि खुद से बड़ी लड़ाई चल रही है, मेंटल बैटल चल रही है अपने आप से। ये बहुत, अब मैंने मेंटल हेल्थ वाले बहुत ज़्यादा इश्यूज सुनना शुरू करा है। ऐसा क्यों लग रहा है कि मैंने एक्टर्स में तो बहुत ज़्यादा देखा,
एक तो मैंने आपको बताया ना कि आप आप ईमानदार एक्टर हो तो आप you force your mind to come down to that come to that level आज ये शूट करना है। बट आप तो हैप्पी गो लकी आते हो। ब्लैंक तो नहीं हो ना इमोशन से आप एक तो थोड़ा आपको आज नहीं मन है राजमा खाने का और मैं रोज़ कहूँ राजमा ही खा हाँ तो एक दो दिन के बाद तो बदहजमी दिल से नहीं खा रहे हैं जो चीज़ वो एक वजह है। बड़ी जल्दी सब कुछ चाहिए।
बहुत तरीके से लोग सिनेमा करने आते हैं, but who you see is a true actor.
बड़ा वास्ट क्वेश्चन है।
वास्ते बिल्कुल है, तभी सवाल पूछा है आपको क्लोजिंग नोट में।
हाँ मतलब आ, सच्चा कलाकार क्या मतलब?
एग्जाम्पल देता हूँ आपको, जैसे रिसेंटली अभी एक बच्चा, एक एक बंदा मेरे podcast पे आया था, उन्होंने बोला बच्चन साहब के साथ वो फिल्म कर रहे थे, तो उन्होंने बोला कि माइक में अनाउंसमेंट हो रहा था, बच्चन साहब की ऑडियो रिकॉर्ड कर रखी थी और वो चल रहा था ऐसे कर, तो बच्चन साहब ने बोला कि ऑडियो क्यों रिकॉर्ड कर रखी है, आई विल गिव द वो लाइन्स, तब जाके इनके रिएक्शन आएंगे। और वो बारिश हो रही थी, शायद मैं ठग्स ऑफ हिंदुस्तान की बात कर रहे हैं शायद वो, तो बारिश हो रही थी बहुत ज़्यादा, उनके ऊपर इतने बुजुर्ग आदमी उनके ऊपर बारिश हो रही थी, तो वो ज़्यादा वैसे हो रहे थे, बट उनकी बुलंदी ख़त्म नहीं हो रही थी। तो उस एज पे जब वो कह रहे थे, उस एज पे जब उनको देख के लगता है ना कि इस एज पे भी इस बुलंदी से आवाज़ दे रहे हैं, तो पता लगता है कि सिनेमा जीने ही आए हैं।
आपका पैशन जो आपसे करा जाएगा ना genuinely if you passionate about something I think वो सच्चाई खुद झलक जाती है। जब आप कहते हैं ना पहले मेरा शॉट ले लो इधर से ऐसे कर ले आप खुद ही डायरेक्टर बन जाते हैं आके खुद ही कैमरामैन बन जाते हैं खुद ही लाइट तो फिर, फिर खुद ही कर लीजिए। It's a team work.
You should not forget this.
हर आप एक मकान बना रहे हैं आपने जमावड़ा तो सबका कर लिया चलाई अपनी क्योंकि पैसा आप बॉस हैं वहाँ के तो आप फिर फिर खुद ही कर लीजिए आप डायरेक्टर का काम उसको करने दे।
क्या बात है।
Let everybody have their own space.
And respect this at the same time.
हाँ मतलब रिस्पेक्ट तो एक बेसिक आपके संस्कार आपकी अपब्रिंगिंग क्या है।
So true.
Over burdened over expectation तू जानता नहीं है मेरा बाप कौन है काइंड्स तो दूसरे ने पूछ लिया कि तुझे नहीं पता तेरा
Sir, sir, thank you so much.
ये इन सवालों से हम खुद ही परेशान रहते हैं खुद ही उलझे रहते हैं खुद ही परे फिर खुद ही दवाइयाँ खा लेते हैं तो फल फूल जाते हैं साइकाइट्रिस्ट पे।
<laughs> Sir, thank you so much. Thank you for being on Impact Stories.
Thank you so much for inviting me and I wish you luck.
Thank you. Thank you, sir. Thank you for coming. <laughs>